नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AMIT GS CENTER में। दोस्तों मैं हूं अमित और आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करने जा रहे हैं एनसीएल के मिनी मॉडल पेपर को। ठीक है, तो मेरे साथ बने रहिएगा शुरू से अंत तक और PDF के लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और आप लोगों के लिए एक स्पेशल ग्रुप मैंने बना रखा है, तो वहाँ पे भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। इन दोनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप लोग वहाँ पे जाके ज्वाइन हो जाइए। ठीक है, और साथ ही अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। आज का जो पहला प्रश्न है, विषमता का विपरीत अर्थ है। ठीक है, विषमता का विपरीत अर्थ है। ऑप्शंस हैं सामान्यता, असमानता, समानता और प्रतिकूल। ठीक है, तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर बनेगा वो होगा समानता। ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो करेक्ट हो जाएगा। कौन सा? समानता जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, समृद्धि शब्द में भाव है। ठीक है, हमें यहाँ पे भाव समझना है कि समृद्धि में कौन सा भाव है। तो यहाँ पे ऑप्शंस हैं खुशहाल होने का, समर्थन होने का, रोजगार पाने का और धनी होने का। तो इसमें समृद्धि शब्द में जो भाव है वो है आपका धनी होने का। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर जो है वो करेक्ट है। अगला प्रश्न है, अल्पता शब्द है। ठीक है, अल्पता शब्द है कैसा शब्द है? तो यहाँ पे देखिए ऑप्शंस हैं तत्सम, ठीक है, वेशक, ये गलत टाइपिंग है, ये देशज होगा। ठीक है, क्या होगा? देशज होगा, देशज, उसके बाद तद्भव और विदेशज। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर वन है वो करेक्ट हो जाएगा, तत्सम शब्द है। ठीक है, अल्पता जो है वो तत्सम शब्द से है। ठीक है ना, चलिए अगला प्रश्न है। प्रश्न है कौन सा शब्द युग्म शब्द शेष से भिन्न है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन है भारी भरकम, पशु पक्षी, माता पिता, दिन रात। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो है आपका भारी भरकम। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, अभ्यागत शब्द में कौन सा उपसर्ग है। ठीक है, तो हमको बताना है कि यहाँ पर अभ्यागत में उपसर्ग बताना है। ठीक है, तो अब देखिए अभ्यागत दो शब्दों से मिलकर बना होता है। ठीक है, एक तो अभि और प्लस आगत। ठीक है, आगत दो शब्दों से मिलकर बना है, अभि और आगत। ठीक है, तो ये जब दो शब्द आपस में मिलते हैं तो क्या बन जाता है? अभ्यागत बन जाता है। तो यहाँ पर इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ जो उपसर्ग है वो क्या है? अभि है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन में देखिए ऑप्शन नंबर तीन जो है यहाँ पे करेक्ट है, अभि जो है यहाँ पर अभ्यागत का उपसर्ग है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, निरामिष किसे कहते हैं? तो निरामिष किसे कहते हैं? निरामिष कहते हैं मांस रहित भोजन को, ठीक है। मांस रहित भोजन को हम क्या कहते हैं? निरामिष कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, जब ग्लूकोज का किण्वन ईस्ट द्वारा होता है तो अंतिम उत्पाद होते हैं, ठीक है। ग्लूकोज का किण्वन ईस्ट द्वारा होता है तो अंतिम उत्पाद जो बनता है वो क्या बनता है? शराब बनती है, ठीक है। एथिल अल्कोहल बनता है। क्या बनता है? एथिल अल्कोहल, या इसी को हम बोलते हैं एथेनॉल, ठीक है। क्या बोलते हैं? एथेनॉल बोला जाता है। और उसके साथ में क्या निकलता है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है, ठीक है। तो सी टू एच फाइव इसका रासायनिक सूत्र है, C two H five O H, ठीक है। और इसके साथ में और क्या निकलता है? सी ओ टू निकलता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो करेक्ट हो जाएगा, एथेनॉल तथा कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, मनुष्य में सर्वाधिक उत्सर्जन उत्पाद है, ठीक है। तो सबसे अधिक जो उत्सर्जन होता है मनुष्य के शरीर से आ, वो क्या है? वो होता है आपका यूरिया, ठीक है। यूरिया जो है मनुष्य के शरीर में सर्वाधिक उत्सर्जन उत्पाद के रूप में होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किसको मोटर गाड़ियों के इंजन को ठंडा करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है, ठीक है। तो निम्नलिखित में से किसको मोटर गाड़ियों के इंजन को ठंडा करने के लिए प्रयोग करते हैं? ऑप्शंस देख लीजिए, पॉलीक्राफ्ट, टरबाइन, रेडिएटर और क्वाड्रेट, ठीक है। तो आप सभी लोगों को जहाँ तक पता होना चाहिए कि गाड़ियों में गाड़ियों को ठंडा करने के लिए किस चीज़ का प्रयोग करते हैं, तो रेडिएटर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा कार वगैरह में वहाँ पे आगे को क्या लगा होता है, एक एक डब्बे जैसा होता है, जाली जैसी लगी होती है और उसके अंदर पानी भरते हैं, ठीक है। तो वही है रेडिएटर। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा गुरुत्व बल का उदाहरण नहीं है, ठीक है। गुरुत्व बल का उदाहरण इसमें देखिए, तालाब में कूदता हुआ गोताखोर, इसमें भी गुरुत्व बल का उदाहरण है, ठीक है। पत्थर ढकेलता हुआ लड़का इसमें है क्या? इसमें नहीं है, ठीक है। तो हमको बताना क्या था, निम्नलिखित में से कौन सा गुरुत्व बल का उदाहरण नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू ही सही हो जाएगा, ठीक है, पत्थर ढकेलता हुआ लड़का। अब देखिए ऑप्शन नंबर तीन जो है, चट्टान से गिरता पत्थर, तो ये भी गुरुत्व बल का उदाहरण है। पेड़ से गिरती हुई पत्ती, तो ये भी गुरुत्व बल का उदाहरण हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू जो है वो करेक्ट है, पत्थर ढकेलता हुआ लड़का। अगला प्रश्न देख लेते हैं, एक मीनार के आधार से 10 मीटर दूरी पर स्थित एक बिंदु पर मीनार की चोटी का उन्नयन कोण 60 है, अंश है, तो मीनार की ऊंचाई क्या होगी, ठीक है। तो ये देखिए ये मीनार है और इसके आधार से 10 मीटर दूरी पे, यानी कि यहाँ पे, ठीक है, इसकी जो दूरी है 10 मीटर है, ठीक है। और यहाँ से उस चोटी का जो है उन्नयन कोण कितना है, उन्नयन कोण 60 अंश है, ठीक है, कितना है, 60 अंश है।
ठीक, याद रखना। और ये एच हाइट है, हाइट हमको ज्ञात करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। एक यहाँ पे दोनों में क्या वो मिल रहा है हमको, एक, एक तो हाइट ज्ञात करनी है, दूसरा आधार दे रखा है। तो हमको एक सूत्र ध्यान में रखना है इसके लिए, हाइट और अगर आधार दिया हो तो उसके लिए सूत्र क्या होता है, टेन थीटा बराबर क्या होता है, टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार होता है, ठीक है, लंब बटे आधार होता है। तो इनको आपको याद रखना है। और अब देखिए थीटा का मान कितना सिक्सटी दिया है, तो टेन थीटा का मान, ठीक है, थीटा की जगह पर सिक्सटी लगा दिया और लंब दिया है एच, हमने एच मान लिया था, आधार दिया है दस मीटर, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए टेन सिक्सटी का मान होता है अंडरूट तीन, इसका मान कितना होता है अंडरूट तीन होता है और एच बटे दस है, इसको हम सही कर लेते हैं। तो अंडरूट तीन बराबर एच अपॉन टेन, ठीक है। तो हाइट बराबर क्या हो जाएगा दस गुणे अंडरूट तीन, ठीक है। अंडरूट तीन का भी वैल्यू होता है तो दस गुणे कितना होता है one point seven three two, under root तीन का ये वैल्यू होता है, ठीक है। ये तो हाइट कितनी निकल के आ गई, तो हाइट निकल के आ रही है, कितनी आ रही है सत्रह दशमलव थ्री टू मीटर, ठीक है। कितनी आ रही है सत्रह दशमलव थ्री टू मीटर आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर वन है वो करेक्ट हो जाएगा, सत्रह दशमलव बत्तीस मीटर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। साइन थर्टी का मान कितना होता है, तो कितना होता है दोस्तों, तो साइन थर्टी का मान जो होता है वो होता है वन बाई टू, एक बटे दो होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। एक छात्र छः किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलते हुए अपने घर से स्कूल चालीस मिनट पर पहुंचता है, तो उसके स्कूल की दूरी क्या है, हमको दूरी बताना है यहाँ पे, ठीक है। तो एक तो चाल दे रखा है, दूसरा समय दे रखा है, ठीक है। तो देखिए एक सूत्र आपने बहुत पहले पढ़ा होगा हाई स्कूल में और बहुत लोगों को अभी भी याद होगा, चाल बराबर होता है क्या, दूरी बट्टे समय, पढ़ा होगा ना। तो दूरी बट्टे समय। अब यहाँ पे देखिए हमको दूरी ज्ञात करना है, तो दूरी बराबर क्या हो जाएगा, चाल गुणे समय हो जाएगा, ठीक है, चाल गुणे समय। तो दूरी बराबर चाल गुणा समय हमने लिख लिया। अब चाल कितना दिया है, छः किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, तो छः और आ, मिनट कितने मिनट की दूरी पर, कितना मिनट में पहुंचता है वहाँ पे, तो समय भी दे रखा है, तो चालीस मिनट में, ठीक है। अब ये जो है छः किलोमीटर प्रति घंटे में दिया है, ये मिनट में दिया है, तो इसको हम क्या कर लेते हैं, इसको भी हम घंटे में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो घंटे में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, साठ से डिवाइड करना पड़ेगा, भाग देना पड़ेगा, ठीक है। तो अब इसको हम सॉल्व करते हैं, तो छः दहाई के साठ, अब दस से ये कटेगा कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। तो दूरी कितनी निकल के आ गई, चार किलोमीटर। कितनी आ गई, चार किलोमीटर दूरी निकल के आ गई। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू जो है वो करेक्ट है, ठीक।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, श्याम और राम, ठीक है, सॉरी, राम और श्याम किसी काम को अलग अलग क्रमशः 20 घंटे 30 घंटे में पूरा करते हैं, तो दोनों मिलकर उस काम को कितने समय में पूरा करेंगे? तो बहुत ही सिंपल सवाल है ये। तो इसको देखिए आपको कैसे करना है, ठीक है। आपको सीधे सीधे क्या करना है, दोनों अगर मिलकर किसी काम को अलग अलग टाइम में कर रहे होंगे ना, हमको दोनों को मिला के कितने दिनों में पूरा कर लेंगे ये निकालना है। तो आपको सीधे कुछ नहीं करना है, क्या करना है, इन दोनों को गुणा कर देना है, बीस गुणे तीस, ठीक है, और बट्टे में इन दोनों कामों को जोड़ देना है, भाग कर देना है उससे जोड़ के, ठीक है। इन दोनों घंटों को जोड़ लेना है, यानी कि बीस और तीस घंटों को जोड़ लेना है, उसको उससे हमें क्या कर देना है, भाग कर देना है, गुणा करके भाग कर देना है। क्या करना है, गुणा करके और उसके जो दोनों का टोटल योग होगा दोनों के घंटों का, उनको हमें उससे हमें क्या कर देना है, भाग कर देना है। तो यहाँ पे बीस प्लस तीस हो जाएगा, ठीक है, है ना। तो अब देखिए यहाँ पे सॉल्व कीजिए, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, तो दो तिया छः सौ, ठीक है, छः सौ बटे पचास कितना आ जाएगा, छः सौ बटे पचास आ जाएगा। इससे इसको काटो कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा, ठीक है। तो कितने समय में वो पूरा कर लेंगे दोनों मिलकर अगर करना चाहें तो बारह घंटे में आ, वो लोग पूरा कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया हुआ है कहीं पे, तो इसको आप लोग क्या करेंगे, कंसीडर कर लीजिए। ये क्या है, बारह, इसको हम क्या कर लेते हैं, बारह कर लेते हैं। ऑप्शन नंबर वन जो है उसको हम बारह मान लेते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बारह घंटे में दोनों मिलकर उस काम को कर लेंगे, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है, यदि कोई राशि दस वर्षों में तीन गुनी हो जाती है तो साधारण ब्याज की वार्षिक दर क्या है, ठीक है। तो इस तरीके का प्रश्न जब भी आए तो आपको ध्यान रखना है, आप ये प्रश्न पढ़िए ढंग से। क्या बोला है, यदि कोई राशि दस वर्षों में, यानी कि अगर आपको आपके पास कोई राशि है और दस वर्ष में आप चाहते हो कि तीन गुना हो जाए, तो आपको किस दर से उसको क्या करना पड़ेगा, देना पड़ेगा, किस दर से आप उसको ब्याज पे पैसा दोगे कि वो तीन गुना हो जाए दस वर्षों में, ठीक है। तो ये निकालना अगर है तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो उसको उसके लिए आपका सूत्र है ये, ये क्या है, एन जो है इसको, इसको हम क्या मान लेते हैं, एन मान लेते हैं, एन माइनस वन कर लेते हैं, गुणे सौ तो होता ही है, ठीक है, परसेंट वाला जो सौ है, ठीक है, वो वाला सौ है यहाँ पे। तो एन माइनस वन गुणे हंड्रेड बटे, अब नीचे क्या रखेंगे, जो भी वर्ष है टोटल, ठीक है, कितने वर्ष में चाहते हो तो वो वर्ष रख लोगे, ठीक है। और एन क्या है यहाँ पे, एन का मान क्या है, तीन गुना है, ठीक है। चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं, तो थ्री माइनस वन गुणे हंड्रेड और बट्टे जो वर्ष दे रखा है उस वर्ष को बट्टे में हम लिख लेंगे, ठीक है। तो इस दस से ये कट जाएगा, दस आ जाएगा, ठीक है, और ये थ्री माइनस वन हो जाएगा, यानी कि टू, टू इंटू टेन कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा? बीस परसेंट इसका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। एक्सटर्नल दहन इंजन में ईंधन जलाने का स्थान होता है। ऑप्शंस हैं अपेक्षाकृत बड़ा, अपेक्षाकृत छोटा, उपरोक्त दोनों सही हैं और इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका अपेक्षाकृत बड़ा। ठीक है, अगला प्रश्न है, डीजल नॉक होता है। ऑप्शन से हवा का कंप्रेस्ड होना, इंजेक्टर का डीजल स्प्रे होना, डीजल जलने के समय तेज आवाज़, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है डीजल जलने के समय तेज आवाज़। अगला प्रश्न, प्रश्न है हल्का मोटर यान से अभिप्राय है। ऑप्शन है सात हज़ार पाँच सौ किलोग्राम से अधिक का यान, बारह हज़ार किलोग्राम से अधिक का यान और सात हज़ार पाँच सौ किलोग्राम से कम का यान। तो इसका, इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थ्री, सात हज़ार पाँच सौ किलोग्राम से कम का यान। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है मोटर व्हीकल एक्ट 1988 की कौन सी धारा ई रिक्शा ई कार्ड से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, धारा टू ए। ठीक है, अगला प्रश्न है नेताजी सुभाष चंद्र बोस संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस संग्रहालय का उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया है और कौन सी जगह पे? तो लाल किला में। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में कितनी महिला सांसद चुनाव जीतकर संसद पहुंची है? कितनी? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन जो है वो करेक्ट है, अठहत्तर महिला सांसद चुनाव जीतकर संसद पहुंची। अगला प्रश्न है आईपीएल 2020 का आयोजन किस देश में किया गया? तो आईपीएल 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसे किया गया यूएई में। ठीक है, यूनाइटेड अरब अमीरात में। ठीक है, यूनाइटेड अरब अमीरात में इसका आयोजन किया गया है। ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो नीति आयोग का जो अध्यक्ष होता है वो होता है देश का प्रधानमंत्री। ठीक है, कौन? देश का प्रधानमंत्री। तो वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है। ठीक है, वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष। अगला प्रश्न है, प्रश्न है choose the word opposite in the meaning to the given word frailty. ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा, पहले तो हम जान लेते हैं कि इसका मीनिंग क्या है, फ्रेलिटी का मतलब क्या है। तो इसका मतलब होता है, क्या होता है? इसका मतलब होता है वीक, कमज़ोर। ठीक है, क्या होता है? कमज़ोर होता है। तो इसका जो अपोजिट मीनिंग होगा वो होगा स्ट्रेंथ। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे करेक्ट है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, choose the correct form of the verb to fill in the blanks. ठीक है, अब हमें यहाँ पर बताना है कि इनमें से, इन ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन यहाँ पे भरा जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखिए क्या लिखा है, वी, उसके बाद डैश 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 लिखा है, उसके बाद लिखा है द मैटर यस्टरडे। ठीक है, और ऑप्शंस दिए हैं discussed about, discussed ऑफ, डिस्कस्ड और डिस्कस्ड वेल, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो सही सेंस बन रहा है वो बन रहा है we discussed the matter yesterday, ठीक है, हमने कल मैटर को डिस्कस कर लिया था, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है, और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।